हेलो एवरीवन, CST पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं equations reducible to a pair of linear equation in two variable. यानी कि जो गिवन Equation है वो Linear Equation नहीं है। पहले हम उसे Linear Equation में कन्वर्ट करेंगे, then after that we will find the solution. तो यहाँ पे ये चीज़ स्पेसिफिक नहीं लिखी होगी कि आपने सब्सटीट्यूशन लगाना है, एलिमिनेशन लगाना है या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाना है, ठीक है। तो आप कोई भी तरीका जो आपको इजी लगे उसको यूज़ कर सकते हो। बट उससे पहले सबसे पहले Equation को आपने किस फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा, Linear Equation की फॉर्म में, जितना आप अभी तक जिस फॉर्म में Equation को देखते आ रहे हैं। सी Equation किस फॉर्म में होगी आपकी, इस टाइप से होगी, two upon x plus three upon y is equal to thirteen, five upon x minus four upon y is equal to minus two. कुछ भी हो सकता है, टू अपॉन रूट एक्स हो सकता है, रूट वाई हो सकता है, मतलब कुछ भी होगा, बट आपको प्रॉपर Equation नहीं दी होगी। पहले आपको कन्वर्ट करना होगा, then you will find the solution. चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की क्वेश्चन करना। Question number one, question number one, two upon x plus three upon y is equal to thirteen, five upon x minus four upon y is equal to minus two. साथ के साथ नोट करते जाना, एज आई टोल्ड you मैं फ़ोन स्क्रीन पर करती हूँ ये सब चीज़ें, तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है सारी चीज़ें एक जगह लिखना। स्लोली स्लोली अभी जैसे ही लॉकडाउन ओपन होगा, I will purchase some tool so that I facilitate something for you and you are easily able to see the content. क्योंकि जब डिजिटल पेन या किसी और वे के थ्रू होगा तो थोड़ा हमारे पास स्क्रीन बड़ी होगी एंड अकॉर्डिंगली आप एक साथ सारे कंटेंट को देख पाएंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहले क्या करना है, Equation लिखी हमने जो गिवन Equation थी क्वेश्चन वन में, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन वन है। शुरुआत कैसे करते हैं, फ्रैक्शन को हटाना है, यानी कि वन अपॉन जो भी फ्रैक्शन में है, लेट वन अपॉन जो भी फ्रैक्शन में उसको सारे को क्या है, यू और वी मान लो। सपोज एक्स है तो you, we है तो y। One upon x is equal to u, let one upon y is equal to v। Upon में जो भी कुछ हो, कुछ भी हो, वन अपॉन डिनोमिनेटर को पूरा लिखो और उसको यू और वी मान लो, इजी हो जाएगा आपके लिए सोल्यूशन करना। क्योंकि वन अपॉन एक्स है तो ये क्या बन जाएगा, two u, one upon x तो यू हो गया, two as it is, one upon Y को v माना है, three v is equal to thirteen. Five u minus four v is equal to minus two. ठीक है, देन क्या करना है, आपकी मर्जी है, एलिमिनेशन लगाओ, सब्सटीट्यूशन लगाओ। मैं क्या लगा रही हूँ, मैं इसमें एलिमिनेशन लगा रही हूँ। एलिमिनेशन में क्या करना होता है, इक्वेट करना होता है। इस वाले को ऊपर वाले से मल्टीप्लाई और टू से नीचे वाले को मल्टीप्लाई, ताकि u क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। फाइव टू जा टेन प्लस फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव। टू से करोगे टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर। देन कट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, माइनस, प्लस होता तो एज इट इज़ हो जाता है, माइनस होता है तो नीचे वाले के साइन क्या हो जाती है, चेंज। माइनस माइनस वाला प्लस, माइनस वाला प्लस, ये क्या हो जाएगा, cancel. Plus fifteen v plus eight v कितना हो जाएगा, twenty three v. Twenty three v is equal to sixty five plus four sixty nine. V twenty three v के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके क्या करेगा, divide. Sixty nine divided by twenty three. Twenty three से थ्री पे देखिए पूरा कट रहा है, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स। We की वैल्यू क्या आ गई, v is equal to three. इतना मुझे बताइए क्लियर हुआ कि नहीं। V की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, थ्री आ गई। मैंने क्या बोला, वन अपॉन जो भी डिनोमिनेटर में है, वन अपॉन जो भी डिनोमिनेटर में x के साथ है, जो भी x का है उसको u मानो, वन अपॉन जो भी y के साथ है उसको v मानो। Equation सिंपल हो जाएगी जैसे आप आज तक करते आ रहे हो पिछले सेशन में। फिर उसके बाद आपकी मर्जी है, चाहे एलिमिनेशन लगाओ, चाहे सब्सटीट्यूशन लगाओ, चाहे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाओ, जो आपको इजी तरीका लगे उसको आप यूज़ कर सकते हो। सारे मेथड मैं आपको एक्सप्लेन कर चु-, कर चुकी हूँ, क्योंकि इसमें कुछ स्पेसिफिक नहीं लिखा कि यही तरीका लगाना है। अगर सिर्फ Equation गिवन है और मेथड का नाम नहीं लिखा लीनियर में, तो आप लीनियर को सोल्व करने का कोई भी तरीका अप्लाई कर सकते हैं। V आ गया, जैसे ही हमारे पास v आता है u अपने आप आ जाएगा वैल्यू पुट करके। सी v आ गया, अब इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए Equation वन या टू किसी में भी। Put value of v in equation one, क्या है, two u plus three v, v क्या है three, is equal to thirteen.
ठीक है, two u is equal to three three जा nine is equal to thirteen. Two u is equal to thirteen minus nine, nine इधर प्लस है, उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस। टू मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके क्या करेगा डिवाइड। थर्टीन में से नाइन लेस किया फोर, टू मल्टीप्लाई कर रहा था, इधर जाके क्या करेगा डिवाइड। क्या आ गया ये टू, यानी कि u की वैल्यू आ गई आपके पास टू और v की वैल्यू आ गई थ्री। बट हमें Equation वैल्यू किसकी निकालनी है, x एंड y की। तो अब x एंड y की वैल्यू निकालेंगे। पहले हमने Linear Equation में कन्वर्ट किया, that's why this is called reducible, यानी कि पहले लीनियर में कन्वर्ट करना होता है, फिर वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है। You we आया, जैसे ही आपके पास u और v आ गया, आप क्या करेंगे, जो आपने लेट किया था उसमें वैल्यू पुट कर देंगे, और जैसे ही आप उसमें वैल्यू पुट करेंगे आपको x और y की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। देखिए कैसे करना है। See one upon x is equal to u, यही था अपना one upon x is equal to u, u means two, कुछ नहीं है इसके नीचे वन लगा लेते हैं, रेसिप्रोकल कर दो क्योंकि वन है, आसानी से या तो क्रॉस करके सॉल्व कर लो या फिर नंबर ना हो साथ में अकेला हो, वन अपॉन समथिंग हो तो आसानी से सीधा सीधा हो जाता है। रेसिप्रोकल करोगे तो क्या हो जाएगा, x is equal to one by two. भाई डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर बना दिया, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर, या फिर कैसे कर सकते हो क्रॉस मल्टीप्लाई करके, क्योंकि इजी था तो आप डायरेक्टली भी इसको कर सकते हो। One upon y is equal to v, one upon y is equal to v, v क्या है थ्री, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए या फिर वही रेसिप्रोकल करके y is equal to one upon three, x is equal to one upon two, y is equal to one upon three, ये आ गया आपका आंसर। देखिए ध्यान से क्लियर है कि नहीं, इसको ध्यान से समझ लीजिए Equation को, क्योंकि इसकी वर्ड प्रॉब्लम भी एग्जाम में बहुत आती हैं और आप वर्ड प्रॉब्लम की Equation बनाने के बाद सोल्व तभी कर पाएंगे जब ये आप फ्रैक्शन वाली Equation को सोल्व करना सीख पाएंगे। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number two. Question two, question two है two upon root x Two upon root x plus three upon root y is equal to two, four upon root x minus nine upon root y is equal to minus one. ये आपका क्वेश्चन है। अब अपॉन में क्या है, रूट एक्स और रूट वाई। क्या फंडा बताया आपको, वन अपॉन रूट वाले को एज इट इज़ क्या मान लो, यू, जो भी हो। वन अपॉन डिनोमिनेटर को क्या मान लीजिए, वी। Equation बनाना इजी हो जाता है। क्या बन जाएगा ये, two u plus three v, क्योंकि वन अपॉन जो भी है वो यू बन गया, तो इजीली हमारे लिए आसान हो जाता है टू के साथ सिर्फ यू और वी लगाना, यानी कि ऊपर न्यूमरेटर में जो नंबर है उसके साथ अकॉर्डिंगली यू और वी पुट करो और equation form. First equation. Second, four u minus nine v is equal to minus one. Then क्या फंडा होता है, इसको इक्वेट करना। कैसे इक्वेट करते हैं, मैं एलिमिनेशन ही अडॉप्ट कर रही हूँ, मुझे आसान लगता है, आप जैसे भी चाहें कर लीजिए, सब्सटीट्यूशन भी इजी है, बट इसमें हमें कुछ फर्दर करने की ज़रूरत नहीं होती, यहीं काम चल जाता है। ठीक है, इक्वेट करने के लिए देखिए ये टू है, ये फोर है। सपोज मैं पहला वाला इक्वेट कर रही हूँ तो ऊपर वाले को टू से मल्टीप्लाई कर देती हूँ, टू टू जा फोर हो जाएगा, नीचे फोर है इसे वन से कर देती हूँ। यानी कि हमें तो इक्वेट करने से मतलब है, आप किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करें आपको इक्वेट करना है। बट ये कि जिस भी Equation को करो पूरी Equation होगी। जैसे टू से कर रहे हैं तो टू भी होगा, थ्री भी होगा, टू भी होगा। तो ऊपर वाली मैंने टू से की, नीचे वाली वन से की। टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर। नीचे वाले को वन से किया, वन वन जा फोर, वन जा फोर, नाइन वन जा नाइन एंड वन वन जा वन। Then cut करने के लिए माइनस करना होगा क्योंकि दोनों यू क्या है, प्लस है, four u plus four u. तो कट करने के लिए क्या किया, माइनस। जैसे ही माइनस करते हैं साइन क्या हो जाते हैं, चेंज। ये प्लस था क्या हो जाएगा, माइनस। ये माइनस था प्लस, ये माइनस था प्लस, ये कैंसिल हो जाएगा। प्लस सिक्स प्लस नाइन कितना हो जाएगा, प्लस का fifteen v is equal to five. Plus four plus one five. Fifteen क्या कर रहा है इधर, मल्टीप्लाई, उधर जाके क्या करेगा, डिवाइड। फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, क्या बन जाएगा, वन अपॉन थ्री। We की वैल्यू आ गई वन अपॉन थ्री। क्लियर है इतना? ठीक है, अब वी की वैल्यू किसी भी Equation में पुट करिए और क्या निकाल दीजिए आंसर, Equation वन में या Equation टू में।
ठीक है, तो ऐसे जब आप समझ जाओगे, अच्छे से समझ के करो, किसी चीज़ को क्रैम मत करो, तो आप आसानी से हर टाइप के क्वेश्चन कर पाएंगे। Put value of v in equation 1, two u plus three v, v क्या है one upon three is equal to two, plus one है उधर जाके क्या हो जाएगा minus one, u is equal to one, two multiply कर रहा है उधर जाके क्या करेगा डिवाइड, यानी क्या आ गया u is equal to one by two, v is equal to one by three. ध्यान से देख लीजिए, u is equal to आपके पास आ गया वन बाई टू और v is equal to one by three. Clear है? अब क्या करेंगे, एक्चुअल में निकालना क्या है x एंड y की वैल्यू। इतना कैलकुलेशन क्लियर है? अब इसको जो हमने लेट किया था उसमें क्या करोगे, पुट कर दोगे। जो हमने लेट किया था उसमें इस वैल्यू को क्या करेंगे हम, इस वैल्यू को उसमें पुट कर देंगे, जिससे कि आसानी से जो हमें पूछा गया है वो वैल्यू हम फाइंड आउट कर पाएँ। I hope आपको क्वेश्चन समझ आ रही हूँ। क्या था, one upon root x is equal to one by two. भाई ये रूट एक्स है और निकालनी है एक्स की वैल्यू, रूट को हटाना पड़ेगा। कैसे हटेगा, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड। जैसे स्क्वायरिंग करोगे क्या बन जाएगा, वन अपॉन रूट एक्स का स्क्वायर एक्स, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर। अगेन चाहे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके सोल्व कर दो या फिर normal, x is equal to four. Then similarly one upon root y is equal to one by three, v के इक्वल था, रूट हटाने के लिए स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, दोनों साइड स्क्वायर कर देंगे। One upon y is equal to one का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर नाइन, क्या आ गया y is equal to nine, x is equal to four and y is equal to nine. Last में आंसर लिख देंगे, x is equal to four, y is equal to nine. ये था कैलकुलेशन का तरीका। क्लियर है? I hope अब आपको समझ आ गया हो। मैं एक और थोड़ा सा डिफरेंट वैरायटी करा देती हूँ ताकि आपके मन में जो भी डाउट हो सारे डाउट क्लैरिफाई हो जाए और ये कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ आ जाए। नेक्स्ट क्लास में हम इसी की क्या करेंगे, वर्ड प्रॉब्लम। ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन कराती हूँ मैं, क्वेश्चन नंबर 3।
क्वेश्चन नंबर थ्री है अपना five upon x minus one plus one upon y minus one is equal to two. दूसरी Equation है six upon x minus one plus, plus नहीं है, हमें गिवन है minus, minus three upon y minus one is equal to one. Then क्या बताया था आपको, वन अपॉन डिनोमिनेटर को एज इट इज यू और वी मानना है। Let one upon x minus one is equal to u, one upon y minus one is equal to v. क्या बन जाएगा, five u plus one v, one लिखना जरूरी नहीं होता, is equal to two. Six u minus three v is equal to one. After that क्या करते हैं, इक्वेट करते हैं। मुझे इसमें इक्वेट करना वी को ज़्यादा इजी लग रहा है। Equation वन है, ये Equation टू है। अगर मैं पहले वाले को थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं और सेकंड वाले को वन से, तो देखिए इक्वेट हो रहा है। थ्री को वाई से करूँगी थ्री वाई, वन को थ्री से करूँगी थ्री। जैसे आपको इजी लगे ऐसे कोशिश करना, कैलकुलेशन छोटी से छोटी हो, टाइम सेव हो। थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री को वी से किया थ्री वी, थ्री टू जा सिक्स, वन से सिक्स को किया सिक्स यू, वन से थ्री वी को किया three v is equal to one. ध्यान से देखिए, अभी तक हर क्वेश्चन में मैंने क्या किया था, माइनस, लेकिन आप यहाँ पे देखिए बिना माइनस करे ही कट रहा है। एक है प्लस थ्री वाई, एक है माइनस थ्री वाई। तो क्या कर रही हूँ मैं, माइनस नहीं कर रही हूँ इस सिचुएशन में, क्या कर रही हूँ, प्लस। प्लस करते हैं तो साइन चेंज नहीं होते। <coughs> सॉरी, ये कट गया। अब आपका क्या बच गया, fifteen plus six twenty one u is equal to six plus one seven. Twenty one क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई, उधर जाके क्या करेगा, डिवाइड। सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। यू की वैल्यू क्या आ गई, वन बाय थ्री। इतना मुझे बताइए समझ आया कि नहीं आया, क्लियर है? ठीक है, सब में सेम फंडा है, आपको पता है one upon denominator as it is, तो Equation सिंपल हो जाएगी। पिछले चार पांच सेशन से हम Equation ही सोल्व कर रहे हैं, सिर्फ अलग अलग मेथड यूज़ कर रहे हैं। तो बार बार मैं आपको बोल रही हूँ, जो भी मेथड आपको ईजी लगता है, एलिमिनेशन, सब्सटीट्यूशन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, क्योंकि यहाँ पे मेथड स्पेसिफाई नहीं किया हुआ है, तो जो आपको ज़्यादा अच्छा मेथड समझ आया है, अगर एग्ज़ाम में मेथड का नाम नहीं लिखा होता लीनियर में, तो उसी मेथड को आप यूज़ कीजिए जो आप अच्छे से अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं।
U आ गया। अब u की वैल्यू किस में रख दो, किसी भी एक Equation में रख दो, v आ जाएगा। Put value of u in equation 1, five u, u क्या है आपके पास one by three, five u plus v is equal to two, ठीक है, five u plus v is equal to two, क्या बन जाएगा ये, five upon three plus v is equal to two, plus है उधर जाके क्या हो जाएगा five by three minus two minus five by three. यहाँ पे कैलकुलेशन ध्यान से करना है, फ्रैक्शन आ गई है, एलसीएम लोगे थ्री, थ्री और वन का एलसीएम थ्री, कंपेयर करोगे वन थ्री जा थ्री तो टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री तो फाइव वन जा फाइव, क्या आ गया ये सिक्स माइनस फाइव। थोड़ा सा नीचे लिख देती हूँ या इधर राइट कर देती हूँ मैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। क्या बन जाएगा ये अपना v is equal to three LCM आ गया था, थ्री टू जा सिक्स, फाइव वन जा फाइव, यानी कि वन बाई थ्री। अपना आंसर आ गया था वन बाई थ्री। यानी कि हमारे पास क्या आया, अपने पास आ गया u is equal to one by three और v is equal to one by three, दोनों ही वन बाई थ्री आ गया। ठीक है, क्लियर है। अब क्या करेंगे, सॉल्यूशन निकाल देंगे। कैसे, जिसको लेट किया था उसमें इन वैल्यूज़ को क्या कर दीजिए, पुट कर दीजिए। ध्यान से कैलकुलेशन करनी है, मेन काम इसमें कंसंट्रेशन का है और आपकी कैलकुलेशन क्या है। ध्यान से एक भी साइन प्लस माइनस कुछ इधर उधर नहीं होना चाहिए, वरना सारी मेहनत आपकी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि आपके ऊपर डिपेंड करता है समझने के बाद आप कितने अच्छे से इसको अप्लाई करते हैं और साइन का प्लस माइनस का ध्यान रखते हैं। क्या था हमारे पास, one upon x minus one is equal to u, u की वैल्यू क्या है one by three. Cross multiply किया, x minus one is equal to three, one minus है उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस, थ्री प्लस वन यानी क्या आ जाएगा x की value four. One upon y minus one is equal to v यानी one upon three, then again cross multiply करेंगे और जैसे ही क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे आपको क्या मिल जाएगा, y का आंसर। सी Y minus one is equal to three, ठीक है, y माइनस वन था या टू था आपका, y माइनस वन था आई थिंक, हम्म वन ही लिया था हमने। Y minus one is equal to three, y is equal to minus one, उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस वन, यानी कि y की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर। ठीक है, तो हमने क्या एज्यूम कर लिया था, one upon x minus y और one upon x y minus one को u और we assume किया और देन इक्वेशन को सोल्व कर दिया। फाइनल आंसर क्या आ गया, x की वैल्यू आ गई फोर और y की वैल्यू भी क्या आ गई फोर। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो आज का सेशन ख़त्म करते हैं इसी के साथ, वरना बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ध्यान से देखिए, समझिए, नहीं समझ आया पूछिए, देन नेक्स्ट सेशन में करेंगे वर्ड प्रॉब्लम। दोस्तों सेशन पसंद आया हो तो इसी टाइप के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, सेशन को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि हम मोटिवेट हों और आपके लिए अच्छे से अच्छा काम करें। आप अपने डाउट हमारी Mail Id पर सेंड कर सकते हैं और असाइनमेंट और टेस्ट सीरीज़ के लिए आप हमारे Telegram Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।